हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अथर्ववेद के बारे में, ठीक है। अब तक हमने क्या किया है कि वैदिक के बारे में सामान्य परिचय जान चुके हैं, ठीक है। ऋग्वेद के बारे में जान चुके हैं, ऋग्वेद में अधिकतर क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सामवेद की बात करें तो सामवेद के सामवेद हाँ सामवेद के भी मतलब अधिकतर कोई क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं और थ्योरी पढ़ ली है। यजुर्वेद के भी दोनों पार्ट जो हैं, कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद, ये भी हमने पढ़ लिया है। यानी कि अब तक हम तीन वेद पढ़ चुके हैं, ठीक है। यानी कि ऋग्वेद भी पढ़ चुके हैं, उनकी संहिताएँ भी पढ़ चुके हैं, ठीक है। साहित्य, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, आज सारी चीज़ें हमने कंप्लीट कर ली है। आज हम चौथा पढ़ने वाले हैं अथर्ववेद के बारे में, ठीक है। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद तीनों हो चुके हैं। आज हम अथर्ववेद के बारे में बात करेंगे अच्छे से, ठीक है। और चैनल पे हमारे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जिन्होंने अभी तक वीडियो नहीं देखी है वो चैनल के प्लेलिस्ट में जाके एम ए वाले में देख लीजिएगा, आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, या फिर इस वीडियो के लिंक में जाके डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। आइए बात करते हैं अथर्ववेद के बारे में। अथर्ववेद सबसे पहले तो ये अर्वाचीन है, ठीक है, ये बाद का है, सबसे बाद का यही है अथर्ववेद, ठीक है। सबसे पहले का क्या है, ऋग्वेद है। इनका क्रम आपको याद रखना, सबसे पहले ऋग्वेद आता है, फिर दूसरे पे यजुर्वेद आता है, ठीक है, फिर सामवेद आता है, फिर क्या आता है, अथर्ववेद, चौथे पे आता है, इसे अर्वाचीन कहते हैं, ठीक है। अथर्ववेद को ब्रह्मवेद भी कहा जाता है, ठीक है। इसके ऋत्विक जो थे वो ब्रह्मा थे, ठीक है, तो ब्रह्मवेद भी इसको क्या कहा जाता है, ब्रह्मवेद भी इसको कहा जाता है, ठीक है। लौकिक सामग्री का प्रचुर होने के कारण अथर्ववेद अन्य वैदिक संहिताओं में विलक्षण है, ठीक है। इसका बहुत लौकिक सामग्री का इसमें बहुत प्रचुर मात्रा में वर्णन किया गया है या मिल जाता है, ठीक है। अन्य वेदों में जहाँ धर्म और यज्ञानुष्ठान को महत्व मिलता है, वहाँ अथर्ववेद विषयों का बहुल रूप से वर्णन करता है, ठीक है। अधिकतर जगह आपको क्या पता है, यज्ञानुष्ठान के बारे में पता चल जाता है। देखो पुराने समय में यज्ञ अनुष्ठान से ही बहुत सारी चीज़ें की जाती थी। अधिकतर चीज़ों में यज्ञ का अनुष्ठान अनुष्ठान किया जाता था, उसमें स्तुतियाँ की जाती थी, उसमें मंत्र होते थे, मंत्र होते थे, सूक्त होते थे। उन सूक्तों मंत्रों में क्या किया जाता है, किसी एक भगवान की स्तुति की जाती थी, कब किसकी करनी है वो सारी चीज़ें मतलब फिक्स थी, एक नियमबद्ध तरीके से होता था, ठीक है। सामगान जब मैं आपको बता रहा था तो उसमें मैंने बताया था कि कभी-कभी जो गलत प्रयोग में आ जाता है, कभी भी होने लगती है, इसीलिए उन्होंने एक हज़ार शाखाओं का, बहुत सारी शाखाओं को नष्ट कर दिया गया था। सामवेद में आपको मैंने बता दिया था, ठीक है। फिर भी यज्ञ के संपादक ऋत्विजों में ब्रह्मा के कार्य से अनेक मंत्र संबंध हैं, ठीक है। हाँ, बहुत सारे मंत्र हैं क्योंकि ऋत्विक होते थे। देखो चार प्रकार के हो आ, मतलब ऋत्विक होते हैं जो मतलब यज्ञ कार्य को करवाते हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया था ऋग्वेद के होता है, यजुर्वेद के अध्वर्यु हैं, ठीक है, और क्या कहते हैं सामवेद के नहीं, हाँ ऋग्वेद के होता है, और यजुर्वेद के उदगात अध्वर्यु हैं, और सामवेद के उदगाता है, और इसके क्या है अथर्ववेद के ब्रह्मा है। तो ये कभी-कभी आपसे पूछ लिया जाता है या फिर ऋतुजों का क्रम पूछ लिया जाता है, तो क्रमबद्ध लगाइएगा जिस तरह से वेदों में चलता है, ठीक है। ब्रह्म यज्ञ का निरीक्षण करता है तथा विभिन्न क्रियाकलापों क्रियाओं की अनु अनुमति देता है, ठीक है। हाँ, वही निरीक्षण करते हैं क्योंकि यज्ञों की ये लोग पहले स्तुति करते थे, ठीक है, निरीक्षण करते हैं किस तरह से कार्य चल रहा है और किस तरह से नहीं, ठीक है, और अनुमति देते थे क्या करना है। वो आज भी होता है आपके घरों में, तो आपने देखा ही होगा, ठीक है, कि यहाँ पे फूल डालिए, यहाँ पे जल चढ़ाइए, ये सारी चीज़ें आपको पता ही है, ठीक है। ब्रह्म ही यज्ञ की विघ्न बाधाओं का भी ब्रह्म ही जो थे वो क्या कहते हैं, यज्ञ की विघ्न विध विघ्न बाधाओं का भी नि, निवारण करता है, ठीक है। अधिक विघ्न बाधाओं का निवारण करता है कोई भी हो, ठीक है। यज्ञ यज्ञ के द्वारा पह, पहले ऐसा थी क्योंकि एक पॉजिटिव थिंग्स मिल जाती थी लोगों को, आज भी है, श्रद्धा भक्ति होनी चाहिए, वो मिल जाता है आपको, तो उस कारण से सारी चीज़ें कही गई हैं, ठीक है। अथर्ववेद में ऐसे मंत्रों का भी संग्रह संग्रह है जो भौतिक बाधाओं को दूर करते हैं। हाँ ठीक है, सभी में संग्रह है, मतलब देखो इसकी विषय वस्तु के अनुसार थोड़ा आपको पढ़ना है, आपको जानना जरूरी है। कभी-कभी वो पूछ लेता है कि जैसे कर्मकांड का वेद यजुर्वेद है, ठीक है, तो इस तरह से कभी-कभी पूछ लेता है, तो ये विषय वस्तु आपको ये बुक में मिल जाएगी। मैं बार-बार कह रहा हूँ कि हमारी वीडियो जो होती है एक दिन छोड़ के आती है, एक दिन इसको समझिए, नोट्स बनाइए, दूसरे दिन आप बुक पढ़ लीजिए, सारी चीज़ें आपको फिक्स हो जाएंगी, ठीक है। तो इस चीज़ पे भी विशेष ध्यान दीजिएगा आप लोग। अगर हम बात करते हैं चित्तवृत्तियों की, ठीक है, चित्रवृत्तियों के निरोध रूप योग का इसमें उपदेश है, ठीक है। चित्तवृत्तियों के निरोध के चित्तवृत्ति निरोधोपाय आपने पढ़ा होगा, संतुलित जीवन की कला आपके सिक्स सेमेस्टर में बुक लगी होगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें वहाँ से भी देखो, अपने मन में कुछ भी शब्द आते हैं ना, उसका स्ट्रक्चर बना के चलो, आगे से क्या होता है, पीछे जो हमने पढ़ा है उससे क्या रिलेशन है, या अभी हम जो वेद पढ़ रहे हैं उससे क्या रिलेशन है, तो ये सारी चीज़ें आपको जल्दी समझ में आती हैं, ठीक है। इस वेद में अपनी आत्मा को अपने भीतर देखने की शिक्षा भी दी गई, अपने मतलब अपने आप को पहचानने के, अपने कर्मों को जानने के लिए हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं, ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई है अथर्ववेद में। अथर्ववेद का प्राचीन नाम अथर्वांगिरस है, ठीक है। इसका प्राचीन नाम क्या है, अथर्वांगिरस भी मान लिया जाता है। इसके आचार्य आचार्य भी थे ये। वैदिक मंत्रों में भी अग्नि को देवताओं का दूत कहा गया है, ठीक है। हाँ, अग्नि क्योंकि सर्वप्रथम अग्नि है तो देवताओं का इन्हें दूत भी कहा जाता था। अग्नि में ही अधिकतर चीज़ें आहुतियाँ डाली जाती हैं, आज भी और पहले भी, आपको पता ही है, ठीक है। उन्हें साक्षी भी माना जाता है इस चीज़ को। इस प्रकार अग्नि प्रधान वेद अथर्ववेद है, ठीक है। हाँ, अथर्ववेद क्या है, अग्नि प्रधान वेद है। प्राचीन युग में अंगिरस भी अग्नि पुरोहित के अर्थ में था, ठीक है। वही स्वर्ग से अग्नि को पृथ्वी पर लाया था। कहा जाता है कि जो अंगिरस थे ना, उन्होंने ही पृथ्वी को क्या लाया, मतलब अग्नि को पृथ्वी पर लाया था। अथर्ववेद का अंग्रेजी भाषा में अनुवाद प्रसिद्ध अमेरिकी भाषा शास्त्री ब्लूमफील्ड ने किया था। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपको, ठीक है, कई जगह पूछा जा सकता है, बीएड में भी पूछा जा सकता है, एमए में भी। इस तरह के आजकल जो मॉडर्न वाले क्वेश्चन बनने लगे हैं ना, मॉडर्न वर्ल्ड संस्कृत लिटरेचर में जो आ जाते हैं, ठीक है, किसने अनुवाद किसका किया या कहाँ पे प्रचार चल रहा है, गीता का, उपनिषद का, कैसे कितनी भाषाओं में किया गया, ये सारे क्वेश्चन आजकल काफ़ी बनने लगे हैं। क्योंकि नॉर्मल ये सारी चीज़ें जो आप पढ़ के जाते हैं उससे तो क्वेश्चन आ ही जाते हैं, तो थोड़ा डिफरेंट टाइप करने के लिए क्या होता है, इस तरह के भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जिसमें हमने समावेश किया है। अथर्ववेद के अन्य नाम भी हैं, ठीक है, क्षेत्रवेद है, वैषज्य वेद है। क्षेत्रवेद में अगर बात करें तो राजाओं और पक्षियों के कर्तव्यों का निर्देश होने से इसको क्षेत्रवेद कहते हैं। वैषज्य वेद में आयुर्वेद, चिकित्सा, औषधि आदि का वर्णन होने से, ठीक है, इसमें विषय वस्तु बताई जा रही है कि किसमें क्या है। महिवेद, देखो चार हैं इसके क्षेत्र, इसको क्या कहते हैं, अथर्ववेद के अन्य नाम से भी जाना जाता है, क्षेत्रवेद, भैषज्य वेद, महिवेद, छंदोवेद, ठीक है। तो महिवेद में पृथ्वी सूक्त तथा महति ब्रह्म विद्या का निदेश होने से इसका महिवेद है। छंदोवेद में छंद प्रधान होने के कारण छंदोवेद है, ठीक है। ब्रह्मवेद, अंगिरस वेद आदि तो इनके नाम प्रसिद्ध हैं, ठीक है। हाँ, ये नाम अधिकतर प्रसिद्ध है क्योंकि ब्रह्म और ब्रह्म ही अधिकतर पूछ लिया जाता है, क्योंकि इसमें इसके ऋत्विक वही हो जाते हैं तो अधिकतर ज़्यादा आपको भ्रम करने की जरूरत नहीं, अंगिरस इसमें आ जाते हैं, ठीक है। अथर्ववेद की शाखाओं की बात करें तो महाभाष्य में अथर्ववेद की नौ शाखाओं का निर-, निर्देश दिया गया है, ठीक है। कितनी शाखाओं का? नौ। ये पूछा जा सकता है, आप इसको ध्यान में रखिएगा कि कितनी शाखाओं का उल्लेख है महाभाष्य में, नौ, ठीक है। ये मत के अनुसार होता है, कुछ मिल भी सकती हैं, कुछ नहीं भी मिल सकती हैं, ठीक है। नवधाथर्वणो वेद, इसके नाम क्रमशः इस प्रकार हैं: पैप्पलाद, तौद, सैनकीय, जालद, जलद, ब्रह्मदे, ब्रह्मवेद, देवदर्श तथा चरण, चरण बौद्ध, ठीक है। अभी केवल दो शाखाएं मिलती हैं, पैप्पलाद और सैनक, ठीक है। अभी कितनी शाखाएं मिलती हैं? सिर्फ दो, पैप्पलाद और सैनक, ठीक है, सिर्फ दो शाखाएं मिलती हैं और बाकी का नामो निशान सिर्फ, सिर्फ नाम मिलता है। आप लोग सोच रहे होंगे कि ये कैसे हो सकता है सर कि एक जगह बोल रहे हो कि आप नौ मिलते हैं फिर आप दो मिलते। देखो बात ये है कि मान लीजिए कोई दो चीज़ें हैं, ठीक है, दो चीज़ें हैं, मान लीजिए एग्जाम्पल ले लेते हैं समझाने के लिए, ऐसे कोई बुरा मत मानना। मान लो कि एक घर में दो व्यक्ति हैं, ये मतलब एक घर में तीन व्यक्ति हैं, दो लड़के हैं, एक पिता है, ठीक है। तो मान लो एक लड़का किसी कारण से कहीं चला गया, ठीक है, कहीं चला गया मतलब कि वो अब मिल नहीं रहा है, ठीक है। तो उसकी कहानी जब लिखी गई कि उसके दो पुत्र थे, ठीक है, उसके दो पुत्र थे, एक अभी मिलता है एक नहीं मिलता, कौन गया मर गया कहाँ गया कुछ पता नहीं है। उसी तरह से ये है कि लुप्त तो हो गई, नामो निशान मिल जाता है कि हाँ ये था, ठीक है। मतलब जो अब के समय में पढ़ रहे हैं वो चीज़ घटना पहले घट चुकी है, ठीक है। तो कुछ चीज़ें का अनुमान या फिर हमें नाम मिल जाते हैं वही है, ठीक है। आगे जब आप वेद को अच्छे ढंग से पढ़ेंगे तो उसमें सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा। अभी सामान्य जानकारी के लिए भी मतलब अपने अनुसार कुछ भी आप सोच सकते हैं कि हाँ ऐसा रहा होगा, ऐसा रहा होगा, ठीक है। अभी आपको सिर्फ नामों से परिचित होना है क्योंकि इतना डिटेल में नहीं पूछता है, ये सिर्फ आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगर मान लीजिए कोई पूछ ले कि क्या कॉन्सेप्ट है, ऐसे नहीं हो सकता, क्योंकि देखो ये क्वेश्चन तो आप समझ जाएंगे, ठीक है, जो संस्कृत पढ़ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि देखो इतनी पुरानी चीज़ें हैं इसमें, यहाँ से छोटे छोटे खंड विभाजित हुए, फिर यहाँ से सारा लिटरेचर का प्रोग्राम मतलब लिटरेचर चालू हो गया, ठीक है। यहाँ पे फिर रामायण, जैसे रामायण है महाभारत से, इनके अंश अंश लेके इतने सारे काव्य लिख दिए गए जो आजकल समाज में प्रचलित हैं, ठीक है। परंतु ये कब लिखे गए, कैसे लिखे गए, थोड़ा बहुत अनुमान के आधार पे हम बता सकते हैं, किसी को वैसे पता नहीं है। वेद तो वैसे भी अपौरुषेय है, कब लिखा गया, किसने लिखा, कुछ भी पता नहीं है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। अगर कोई पूछता है तो आप अपने अनुसार कुछ भी एग्जाम्पल देके समझा सकते हैं, पर हाँ उसका डिफेंड करना आना चाहिए आपकी कि पता रहा कुछ उस बीच में उसने क्वेश्चन दाग दिया और आप ठहर जाएं, तो ऐसा नहीं होता, अपने अनुसार समझ के कीजिएगा, ठीक है। सैनिकी या सैनक शाखा का अथर्ववेद अधिक लोकप्रिय है, ठीक है। ये जो है सैनिकी जो है, ठीक है, उसी को सैनक शाखा कहते हैं। अथर्ववेद इसका लोक बहुत ही शाखा, अथर्ववेद की ये शाखा जो है बहुत ही प्रचलित है, सैनक या सैनिकी, ठीक है। अथर्ववेद के आपको दो शाखाएं इस तरह के डायग्राम बना के भी याद कर सकते हैं, पिप्पलाद शाखा और सैनक शाखा, ठीक है।
अस्य वेदस्य ऋत्विक ब्रह्मा विद्यते, इस वेद के ऋत्विक कौन है? ब्रह्मा है। पहले भी बता चुका हूँ, ये क्वेश्चन आ सकता है, ब्रह्मा रट लेना। ब्रह्मा किसके ऋत्विक हैं? अथर्ववेद के, ठीक है। अथर्ववेद में बीस कांड है। ये देखो जितनी बार मैंने बताया है वो मैंने बताया कि अंक को ध्यान में रखो, अंक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अथर्ववेद में कितने कांड हैं पूछ लिया जाएगा तो बीस है। कितने प्रपाठक हैं? चौंतीस है। अनुवाक कितने हैं? वन ट्रिपल वन, ठीक है, ग्यारह सौ एक सौ ग्यारह, ठीक है। सूक्त कितने हैं? सात सौ इकतीस। मंत्र कितने हैं? पाँच हज़ार नौ सौ एट्टी सेवन, ठीक है, छः हज़ार के लगभग में है, ठीक है। तो ये आपको अंक, आपको ये डायग्राम आप अच्छे ढंग से देखो, ये चीज़ें आपको तो रटनी होंगी, कुछ चीज़ें होती है समझ इसकी भी। देखो जो भी आप वेद पढ़ रहे हैं ना, चाहे चाहे ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, विषय वस्तु आप नॉर्मल पढ़ लीजिए सामान्य जानकारी के लिए, परंतु जो उसमें मेन मेन चीज़ें बताई गई जहाँ पे फोकस करना है वो आपको हंड्रेड परसेंट याद होना चाहिए, ठीक है। विषय विभाजन की बात करें तो कांडों में उपयुक्त विषय सूची है, ठीक है, इसके जो कांड में विभाजित किया गया है, ठीक है। हाँ, कांडों के उपयुक्त विषय सूची के आधार पर अथर्ववेद को सूक्तों में प्रतिपादित विषयों को तीन वर्गों में बांटा गया है, ठीक है। जो इसके कांड हैं विषय वस्तु के आधार पर जिसमें जो सूक्त हैं उनको तीन वर्गों में बांटा गया है, अध्यात्म प्रकरण, अधिभूत प्रकरण और आदिदैविक प्रकरण, ठीक है। अध्यात्म प्रकरण की बात करें तो देखो ये कभी-कभी पूछा जा सकता है कि जो क्या कहते हैं अथर्ववेद के सूक्तों के प्रतिपादित विषय को कितने वर्गों में बांटा गया है, तो तीन वर्गों में, ठीक है, तीन वर्गों में बांटा गया है, ठीक है। अगर हम बात करें अध्यात्म प्रकरण की तो इसमें शुद्ध दर्शन के साथ ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, संन्यास, आयुर्वेद, औषधि, भैषज्य और रोगादि निवारण, ठीक है, कृमिनाशक, विनाशक, विषनाशक तथा अरिष्टनाशक का विवेचन है इसमें, ठीक है। अधिभूत प्रकरण की बात करें तो अधिभूत प्रकरण में क्या बताया गया है, इसके अंतर्गत राज्य शासन, विषय साधन, राष्ट्र का वर्णन, संग्राम और सेना संयोजक, शत्रुनाशक, मणिधारण, पा, पापादिनाशन, अन्न समृद्ध तथा सुख संपन्न प्राप्ति का वर्णन किया गया है इसमें अधिभूत में, ठीक है। ये विषय वस्तु है, सामान्य इनकी जानकारी आप देख लीजिए क्योंकि जानना जरूरी है। कभी-कभी विषय वस्तु से क्वेश्चन बहुत कम ही आता है, जो आता देखो ऐसा मत सोचिए कि इसको स्किप कर देते हैं, स्किप कर दोगे कि तो ये विषय वस्तु जो सारी चीज़ें हैं कि हाँ इसका वर्णन कभी-कभी अंदर से पूछ लेता है कि आ, आ, क्या कहते हैं औषधि का किसमें वर्णन किया गया है, तो, तो आप कैसे लिख देंगे, फिर भूल जाएंगे ना, इसलिए आपको विषय वस्तु भी थोड़ी जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। आधिदैवत प्रकरण की बात करते हैं, इसके अंतर्गत विविध देवताओं की स्तुतियाँ होती हैं, ठीक है, अग्नि, आदित्य, सोम, विष्णु, सूर्य आदि की हैं, ठीक है। कुंतान सूक्त है, यज्ञादि आदि, काल, पशु पालन आदि सारे चीज़ों के बारे में इसमें बताया गया है, ठीक है। सूक्ष्म रूप से अनेक प्रकारों में विभक्त किया गया अगर बात करें तो वैस भैषज्य सूक्त, आयुष्म सूक्त, आयुष्य सूक्त, पौष्टिक सूक्त, प्रायश्चित सूक्त, स्त्री कर्म सूक्त, राजकर्म सूक्त, ब्रह्म ब्राह्मण सूक्त, ठीक है। इसको बहुत सारे भागों में विभाजित किया भी गया है। ये हालांकि सूक्ष्म रूप से अनेक प्रकारों को विभक्त है, तो ये ज़्यादा पूछेगा नहीं आपको, मेन चीज़ जो है ये रखना है, याद रखना, ये पूछा जा सकता है। सूक्त अथर्ववेद का जो सूक्त है सामनस सूक्त है, ठीक है। सामनस सूक्त के देवता कौन है? चंद्रमा या साम सामनसी, ठीक है। ऋषि कौन है? अथर्वा है, ठीक है। अथर्वा अंगिरस भी लिखा जा सकता है, देख लीजिएगा, अथर्वा है, ठीक है, जिनकी हम पहले बात कर रहे थे वही है ये, ठीक है। हाँ, तो इस चीज़ का भी विशेष ध्यान रखना। ये अधिकतर का आजकल ये नए नए मॉडर्न जमाने के जो क्वेश्चन बनने लगे हैं ना, ये अधिकतर पूछे जाते हैं। भूमि सूक्त की बात करें तो नहीं, भूमि सूक्त इसमें नहीं है, ठीक है। इसके बारे में हम आगे बात कर लेंगे जब सूक्त का सूक्त हम पढ़ेंगे, कुछ सूक्तों के जो ऋषि देवता पूछे जाते हैं वो वाले में हम बात करेंगे तब, ठीक है। हाँ, अथर्ववेद के महत्व की बात करें तो धार्मिक दृष्टि से अथर्ववेद का संकलन ब्रह्मा एक ऋत्विक के का कार्य में निर्देश के लिए हुआ था, ठीक है। संकलन जो है वही है कि जो लोग यज्ञ यज्ञ करवाते थे वही सारी चीज़ों के लिए इसमें यहाँ ऋत्विक उसके ब्रह्मा थे, उसी के कार्य का निर्देश देने के लिए सारी चीज़ें की गई थी। अगर हम बात करें इसमें बीसवें कांड में, ठीक है, इसमें कितने कांड हैं? अथर्ववेद में बीस कांड है, तो ठीक है, इसके बीसवें कांड में सोमपान का वर्णन है जो वैदिक यागों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, ठीक है। वैदिक यागों में जो यज्ञों में अधिकतर सर्वाधिक महत्वपूर्ण थे वो कौन थे? सोम थे, ठीक है। फिर भी अन्य वैदिक संहिताओं की अपेक्षा इसमें धार्मिक परिप्रेक्ष्य की अल्पता है। लौकिक तथा दार्शनिक विषय में इसमें मुख्य है, लौकिक और दार्शनिक विषय इसमें मुख्य है, परंतु जो अन्य धार्मिक है इसमें कम ही है, ठीक है। लौकिक दृष्टि से तत्कालिक सभ्यता और संस्कृत में संबंध सर्वाधिक प्रमाणिक और व्यापक सामग्री अथर्ववेद में मिलती है, ठीक है। इसमें बहुत सारी चीज़ें सर्वाधिक प्रमाण रूप में इसमें उपस्थित हो जाती है, क्योंकि ये बाद का है तो जो चीज़ें प्रचलन में उस समय रही होंगी उसके प्रमाण इसमें भी मिल जाते हैं, ठीक है। यद्यपि इसमें धर्म के परिधान से आवृत्त करने का अनुपद प्रयास हुआ है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है, नॉर्मल जानकारी के लिए आप जान सकते हैं इसके। आधुनिक भौतिकवाद के समर्थ समर्थक भी इसलिए वेदों में इसे महत्व देते हैं कि भावनाएं इसके मंत्र में मुखर हुई हैं। अपने युग के ज्ञान, विज्ञान, आयुर्विज्ञान, वनस्पति और वैषज्य गुण इत्यादि का समावेश इस वेद में किया गया। जो मैं विषय वस्तु की बात कर रहा था, देखो अब जो लोग सोच रहे होंगे इसको स्किप कर दिया होंगे, ये चीज़ें नहीं मिली। कभी कभी पूछ ले आयुर्विज्ञान, ठीक है, वनस्पति विज्ञान, वैषज्य गुण किसमें बताया गया है, किस वेद में बताया गया है, तो इसका जो समावेश हुआ है किसमें किया गया है, अथर्ववेद। इसका समावेश जो है वो अथर्ववेद में किया गया है। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना, कुछ कुछ छोटी छोटी चीज़ों को भी छोड़ना नहीं है, एक एक नंबर आपको ये मैटर करता है। राज्यशास्त्र का पुष्कल निरूपण अथर्ववेद में मिल जाता है, राज्यशास्त्र के बारे में मिल जाता है, जिसमें राष्ट्र, देश रक्षा, राज्य कर्तव्य, प्रज्ञा के समान अधिकार, ठीक है, प्रज, प्रजा वही है, प्रज्ञा के, प्रजा के समान अधिकार, मित्र राष्ट्र क्या होता है, सैन्य शासक, राजा का निर्वाचन, सभ्यता समिति, संसद, दंड विधान, सारी चीज़ें इसमें पता है। सेनापति, अस्त्र शस्त्र इत्यादि के विषयों का उल्लेख होने से अथर्ववेद का क्षेत्रवेद कहा जाता है। क्षेत्रवेद क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसकी विषय वस्तु जो है राजपाट से भी मिल जाती है। क्षेत्र में क्या चीज़ें प्रचलन में है, क्या चीज़ें होनी चाहिए एक व्यक्ति के लिए, वो सारी चीज़ें इसमें हैं, ठीक है।
एक अन्य पॉइंट जो है इसमें लिखा है कि जन भावना के अंतर्गत रीति रिवाज क्या होता है, अंधविश्वास का तो जादू टोना, जादू टोना वाला ये क्वेश्चन जब पूछ पूछा जाता है जादू टोना का किसमें वर्णन किया गया है, ठीक है, तो अथर्ववेद लिख देंगे आप लोग, ठीक है। छोटी छोटी चीज़ देखो जो पूछी गई हैं बहुत पुराने समय में, वो भी हम इसमें बात करते हैं, जहाँ जहाँ से क्वेश्चन घुमा फिरा के आ सकते हैं, ठीक है। हाँ, तो कृत्या प्रयोग है, अभिचार है, कर्म, जड़ी बूटी के भी बारे में बताया गया, यानी कि औषध विज्ञान के बारे में बताया गया है, वशीकरण आदि विषयों पर पर्याप्त सामग्री इसमें दी गई है। इस प्रसंग में अनेक मंत्र दिए गए हैं जिसमें पूर्व शक्ति मानी गई है। पूर्ववर्ती ग्रंथों में भी यह विश्वास निरूपण हुआ है, ठीक है। पूर्ववर्ती जो ग्रंथ होते हैं उसमें भी इसकी विषय वस्तु का निरूपण मिल जाता है कि इसमें ये ये चीज़ें बताई गई हैं और ये अथर्ववेद में प्राप्त भी हो जाती हैं, ठीक है। दर्शन की दृष्टि से यह ऋग्वेद की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण है। ऋग्वेद की अपेक्षा दर्शन की दृष्टि में, ठीक है, वेदों के दृष्टि से नहीं बोला जा रहा है, ध्यान रखना। दर्शन की दृष्टि से यह, दर्शन में क्या होता है, जो हम देख रहे हैं, जो हमारे समाज में बहुत सारी चीज़ें फैली होती हैं ना, जादू टोना, उसकी तरफ से इसमें काफ़ी महत्व है क्योंकि विषय वस्तु काफ़ी अच्छी है इसकी, ठीक है। अध्यात्म प्रकरण में इस वेद के अत्यंत विस्तृत विषय हैं, ठीक है। इसमें विराट ब्रह्म, उच्छिष्ट ब्रह्म, माया, ईश्वर, जीवात्मा, प्रकृति, पुनर्जन्म, स्वर्ग, नरक, मधुविद्या, रोहित ब्रह्म, व्रात्य आदि का वर्णन दार्शनिक परिधि की विशालता का सूचक है, ठीक है। हाँ, ये सारी चीज़ें भी आपको इसमें मिल जाती है। जो लोग नोट्स बना रहे हैं ये सारी चीज़ें आप लिख लीजिएगा, एक बार आपको पढ़ने की ज़रूरत है, बार बार याद आ जाएगा, क्योंकि इससे भिन्न है वो सारी चीज़ें, ठीक है। इसमें अलग प्रकार की जो विषय वस्तु है अलग है, इसलिए ये अलग हो जाता है। जैसे सामवेद गान के बारे में बताया था मैंने, ठीक है, उसमें कर्मकांड और उसके भाग अधिकतर पूछे जाते हैं यजुर्वेद से, और क्या कहते हैं पढ़ाई लिखाई या फिर शिक्षा उच्छा जो होते हैं सुख तो वो किससे पूछ ले जाते हैं, ऋग्वेद से। तो ये ये कुछ चीज़ें होती है जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है, यहीं से क्वेश्चन उसमें मिल जाते हैं, ठीक है। कुल मिलाकर ज्ञान विज्ञान, समाज, राजनीति, दर्शन आदि पक्षों का व्यापक निरूपण करने के कारण अथर्ववेद वैदिक वांग्मय का एकमात्र सर्वांगपूर्ण ग्रंथ है। अन्य संहिताएं जहां धर्म को केंद्रित करके विषयों का विस्तार करती हैं, जहां अथर्ववेद धर्मेतर परिवेश की सामग्री से कसा हुआ। बहुत अच्छी बात इसमें कही गई है कि सारी चीज़ इसमें समावेश किया गया है, व्यापक रूप से इसमें निरूपण किया गया है, चाहे राजनीति की हो, समाज की हो, ज्ञान विज्ञान की हो या दर्शन की हो, सभी पक्षों का इसमें वर्णन अच्छे ढंग से किया गया है, ठीक है। तो आज हम जो है इसकी विषय वस्तु सामान चीज़ें जो जान चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसमें बात करेंगे कि क्या है कि इसमें कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। आप इसको पढ़ लीजिएगा, इसकी विषय वस्तु अधिकतर पूछी जाती है, कौन कौन सी चीज़ें कहाँ कहाँ पे बताई गई हैं या क्या की चीज़ों का वर्णन है, ठीक है। और बाकी इसके ब्राह्मण ब्राह्मण आरण्यक उपनिषद हम नेक्स्ट वीडियो में और क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे, क्योंकि एक साथ बताने से होच पोच हो जाता है, इसलिए हम जो क्वेश्चन बनते हैं अधिकतर वो क्वेश्चन सेकंड पार्ट में बताते हैं सभी के, और विषय वस्तु के बारे में फर्स्ट पार्ट में बताते हैं, ठीक है। आशा करता हूँ कि ये सारी चीज़ें आपको पसंद आई होंगी। चैनल पे हमारे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी, किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much all of you.